और दोस्तों क्या हाल है आप सभी के, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vrstocks में दिल से। तो यार दोस्तों आज बात करने वाला हूं एक मल्टीबैगर स्टॉक के बारे में। मात्र चार सौ रुपये के आसपास स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है और Reliance को छोड़ो, इस चार सौ रुपये के शेयर को ख़रीदो। क्यों ये बातें मैं कह रहा हूँ, इसके लिए आपको वीडियोस को अंत तक देखना पड़ेगा, लेकिन मैं तो आपको थोड़ा सा इसके की पॉइंट्स बता देता हूँ। जैसे कि अठारह सौ उनतीस करोड़ का कंपनी को काफ़ी अच्छा ऑर्डर मिला है और साथ में जो promoters, F I Is, D I Is की होल्डिंग है स्टॉक में नाइन्टी परसेंट प्लस हमें देखने को मिलती है। तो दोस्तों देखिए, मैं आपको हमेशा एक बात कहता हूँ, जिस भी स्टॉक में F I Is, D I Is और आपके एफ आई आपके Promoters का स्टेक होता है ज़्यादा, वो स्टॉक फ्यूचर में एक, एक आपका मल्टी बैगर स्टॉक बनता है। और दोस्तों ये स्टॉक में वो सभी क्वालिटी है जो स्टॉक को एक मल्टी बैगर रिटर्न आपको कमा के दे सकता है। ठीक है, तो सिंपली स्टार्ट करता है एनालिस्ट स्टॉक के नाम से, उसके करंट वैल्यूएशन से और उसकी करंट न्यूज़ क्या चल रही है, सभी की सभी। तो वीडियोस को अंत तक देखना और कुछ भी समझ आएगा तो लाइक करना और ये भी कमेंट करना अगर आपके पास ये ऑलरेडी स्टॉक है आपके पोर्टफोलियो में, अगर नहीं है तो कहाँ पर हमें अपॉर्चुनिटी मिल सकती है और कहाँ हमें स्टॉप लॉस लगाना चाहिए और साथ में किस टारगेट के लिए हम स्टॉक में इंतज़ार कर सकते हैं, जानने का प्रयास करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले मैं आपको लेटेस्ट न्यूज़ दिखला दूं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बतलाया कंपनी को अठारह सौ उनतीस करोड़ का प्रोजेक्ट मिला है। दोस्तों आप स्टॉक का नाम देख सकते हो, KEC International Limited है। अभी स्टॉक का प्राइस आपका चार सौ नब्बे रुपये के आसपास ट्रेड करते हुए आपको दिख जाएगा, मतलब पाँच सौ रुपये के नीचे ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हो ये जो कंपनी है इसको जो ऑर्डर वर्थ है नौ सौ पैंतीस करोड़, ठीक है, in for infra works in the water pipeline and industrial segment in India. तो कंपनी को जो प्रोजेक्ट मिला है टोटल प्रोजेक्ट अठारह सौ उनतीस करोड़ का है, लेकिन उसको डिवाइड किया गया है दो भाग में, दो हिस्से में, ठीक है। जो फुल डिटेल्स है उसका आर्टिकल का लिंक नीचे डाल दूंगा, आप उसको आराम से पढ़ सकते हो, तसल्ली से पढ़ सकते हो। लेकिन ये तो तय है कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट जीता है। अब मैं आपको थोड़ा कुछ हाईलाइट्स पॉइंट बता देता हूँ, जैसे कि उन्नीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस में कंपनी ने चार रुपये का डिविडेंड पर, पर शेयर दिया था। तो आप देख सकते हो कंपनी ने भाई काफ़ी अच्छा डिविडेंड भी आपको दिया है। और साथ में सत्ताईस OCTOBER कंपनी के लिए काफ़ी बड़ी डेट हो सकती है, क्योंकि कंपनी इस टाइम अपनी क्यू टू अर्निंग्स रिवील करने वाली है। जैसे बतला दूं, लास्ट क्वार्टर की परफॉर्मेंस ओके थी, मतलब ठीक ठाक थी, और साथ में दोस्तों कंपनी ने अठारह सौ करोड़ प्लस एक प्रोजेक्ट जीता है। तो काफ़ी अच्छी खबर निकल के आ रही है बिफोर रिजल्ट्स आउट होने से पहले। तो डेफिनेटली दो यहाँ पर इवेंट्स निकल के आते हैं, पहले रिजल्ट्स के हैं, साथ में दूसरा क्या है, कंपनी ने इतना बड़ा ऑर्डर जीता है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगले कुछ महीनों के लिए भी आप स्टॉक को नज़रों में रख सकते हो इन दोनों न्यूज़ की वजह से भी। साथ में अगर बात करते हैं कंपनी के वॉल्यूम एनालिसिस या बोल सकते हो प्राइस रिटर्न कितना दिया है, तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट तीन महीने के अंदर स्टॉक ने चौदह प्रतिशत गेन हमें कमा के दिया है। वहीं एक साल में स्टॉक ने 48% का रिटर्न दिया है। तीन सालों में 75% के आसपास की रिटर्न हमें देखने को मिल जाती है। वहीं अगर बात करता हूँ इसका जो एवरेज वॉल्यूम स्टॉक का इंटरडे में या वीकली या मंथली कितना निकल के आता है, तो आप देख सकते हो जो आज का वॉल्यूम है सात लाख के आसपास है और वीकली एवरेज वॉल्यूम दस लाख के आसपास हमें देखने को मिलता है, मंथली पाँच लाख के आसपास का है। तो आप देख सकते हो कि स्टॉक का जो वॉल्यूम है वो भी धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है और साथ में प्राइस भी लगातार बढ़ रहा है। इसका मतलब जब भी प्राइस प्लस वॉल्यूम इंक्रीज़ होते हैं तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ बड़ा हमें फ्यूचर में एक आप बोल सकते हो देखने को मिल सकता है। और साथ में कंपनी के दो दो इवेंट्स साथ में आ रहे हैं, क्यू टू अर्निंग्स और कंपनी ने आज काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट भी जीता है। ठीक है, तो आप आशा करता हूँ यहाँ तक आपको समझ आ रहा होगा कि स्टॉक में हमें क्या करना है। अभी आपको कंपनी के करंट फाइनेंशियल दिखाऊंगा, वो दिखाने से पहले एक बार चेकआउट करो कि कैसे फ्राइडे वाले दिन, मतलब जब इसके प्रॉफिट्स आई मीन कंपनी को जब प्रोजेक्ट मिला था तो कैसा कामकाज देखने को मिलता है प्राइस में, हम वो देख लेते हैं। उस दिन स्टॉक ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के ऊपर की तेज़ी हमें देखने को मिलती है। इकतीस लाख क्वांटिटी ट्रेड की गई थी, उसमें से ऑलमोस्ट सिक्स लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए, मतलब ट्वेंटी वन परसेंट के आसपास की डिलीवरी लोग उठा के घर लेके गए। इसका मतलब काफ़ी लेस क्वांटिटी इसमें लोग घर लेके गए। इतना समझ आ गया आपको। अब बात करते हैं कंपनी के करंट फाइनेंशियल कैसे है, तो लेके चलता हूँ कंपनी के करंट प्रॉफिट्स की तरफ। दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी का जो मेनली काम है कंस्ट्रक्शन फील्ड से तो काम काज करती करती है, साथ में company power transmission and distribution का काम भी करती है और ईवीसी बिजनेसेस में भी कार्यरत है। ठीक है, अगर आपको डिटेल एनालिसिस चाहिए कंपनी के बारे में तो डेफिनेटली इनकी वेबसाइट चेकआउट करो, यू कैन फाइंड एवरीथिंग कि कंपनी किस किस प्रोडक्ट्स में और किस किस सेगमेंट में कामकाज कर रही है करंटली या अगले फ्यूचर में इनके क्या गोल्स है, प्लान्स है, उनको भी आप एक बार ढंग से पढ़ सकते हो अगर आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो। अभी कंपनी की वेबसाइट लोड हो रही है, थोड़ा टाइम देगी, ठीक है, तो आप देख सकते हो आराम से इसको आप रीड कर सकते हो और एनालिसिस कर सकते हो। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ आ गया। अब आगे लेके चलता हूँ। अब दोस्तों बात करते हैं कंपनी के थोड़ा डीप अंडरस्टैंड अंडरस्टैंडिंग ऑफ फंडामेंटल एनालिसिस, मतलब कंपनी के प्रॉफिट्स कैसे आ रहे हैं। देखो एट दी एंड अगर प्राइस ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट्स के वजह से जाएगा और कुछ मार्केट में जो सेंटीमेंट होते हैं, ठीक है, जैसे बायर्स का और सेलर्स का। बायर्स क्या देखता है कि कंपनी को कितना प्रोजेक्ट मिला है और अगर आप स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर रहे हो तो देखो लॉन्ग टर्म में स्टॉक का चार्ट ऐसे ही ऊपर जाएगा, लेकिन शॉर्ट टर्म में स्टॉक का चार्ट ऐसे ऐसे जाएगा। शॉर्ट टर्म मतलब स्टॉक में आप बोल सकते हो कभी नीचे गिरेगा कभी ऊपर गिरेगा। तो आप अपने गोल्स को सेट करो कि भाई आपको स्टॉक को शॉर्ट टर्म के लिए बाय करना है लॉन्ग टर्म के लिए। मेरा तो विचार कहता है ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए भी काफ़ी अच्छा है, शॉर्ट टर्म के लिए भी काफ़ी अच्छा चार्ट में मुझे दिख रहा है, क्योंकि स्टॉक ने एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट भी दिया है। वो अभी आपके दो या तीन मिनट बाद हम उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। पहले हम बात करते हैं इसके प्रॉफिट्स की। मार्केट कैप बारह हज़ार करोड़ प्लस है। अभी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ऑलमोस्ट वहीं ट्रेड कर रहा है, ठीक है। बुक वैल्यू के हिसाब से ऊपर जा चुका है। साथ में कंपनी आपको अच्छा खासा डिविडेंड भी दे रहा है, जैसे मैंने आपको बताया चार रुपये का डिविडेंड इस साल इसने दिया है आपको। और आर ओ सी की वैल्यू भी काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिलती है ट्वेंटी परसेंट के आसपास। नीचे लेके चलता हूँ तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा कंपनी के यहाँ प्रोस कुछ नहीं, मतलब कंपनी में थोड़ा बहुत कर्जा भी होगा, ठीक है। आप देख सकते हो कंपनी के जून दो हज़ार इक्कीस के जो अर्निंग्स थी ढाई हज़ार करोड़ प्लस सेल्स हमें देखने को मिलती है। वहीं प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो मात्र छियालीस करोड़ का कंपनी ने आपको प्रॉफिट दिखाया था और उससे पहले एक सौ चौरानवे करोड़ का प्रॉफिट था। तो मतलब कंपनी के प्रॉफिट देख सकते हो कि लास्ट क्वार्टर इतना अच्छे नहीं आए, लेकिन, लेकिन कंपनी के जो प्रोजेक्ट्स है वो लगातार ऑर्डर बुक मजबूत हो रही है। तो ये भी एक अच्छा रीज़न है कि हम स्टॉक को नज़रों में रख सकते हैं। बाकी देखो ईयरली परफॉर्मेंस कंपनी की काफ़ी मुझे अच्छी लग रही है। करंट टी में आप देख सकते हो कंपनी की जो सेल्स है तेरह हज़ार करोड़ प्लस सेल्स हमें देखने को मिलती है, तेरह हज़ार करोड़ प्लस सेल्स, और ये हाईएस्ट सेल्स है, ठीक है। बात करें नेट प्रॉफिट की तो कंपनी ने अभी तक पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ का आपको प्रॉफिट दे दिया है और अभी एक दो क्वार्टर आई थिंक बचे हुए हैं, तो डेफिनेटली जो प्रॉफिट्स है ये जो लास्ट एफ आई ट्वेंटी का प्रॉफिट आप बोल सकते हो पाँच सौ छियासठ करोड़, इसको भी ये रीच, रीच कर देगा, मतलब उसको तोड़ देगा। और भाई क्या चाहिए, देखो हर साल कंपनी की जो बुक है नेट प्रॉफिट वो जो क्लोज हो रही है वो हायर हाइज में क्लोज हो रही है। लास्ट ईयर देखो पाँच सौ तिरपन करोड़ का प्रॉफिट था, इस बार पाँच सौ अट्ठाईस हो चुका है और डेफिनेटली ये इसको ब्रीच करेगा आराम से छः सौ सात सौ करोड़ का कंपनी प्रॉफिट में क्लोज करेगी इस बार बुक अपनी, और यही चाहिए, ठीक है। इसी वजह से स्टॉक का प्राइस लगातार आपका रॉकेट हो रहा है और फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। बैलेंस शीट की बात करते हैं, देखो कंपनी के पास जो रिजर्व है ठीक ठाक है, बढ़ रहे हैं और साथ में कंपनी का देखो डेट ऑलमोस्ट कम हुआ है, पाँच सौ करोड़ का कंपनी ने डेट दिया है, ठीक है। तो मतलब अच्छी बात है कि कंपनी एटलीस्ट कुछ ना कुछ कमाने के बाद अपना डेट भी चुका रही है ताकि उसके ऊपर इंटरेस्ट कम पे करना पड़े, अच्छी बात है। नीचे लेके चलता हूँ, कैश फ्लो तो कंपनी के पास सैंतालीस करोड़ का कैश पड़ा हुआ है। साथ में अगर बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न, जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने के लिए या ना करने के लिए, तो मेरे हिसाब से देखो सब कुछ ओके है। Promoters की होल्डिंग 51% है, राइट। FIIs की होल्डिंग देख सकते हो 11% है, साथ में DIIs की होल्डिंग ऑलमोस्ट 27% है। और DIIs में आपके किस किस का माल लगा हुआ है, एल आई सी ने स्टॉक में माल बाय करा हुआ है, एच डी एफ सी ने बाय करा हुआ है। तो मतलब बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन ग्रुप ने स्टॉक में अपना पैसा लगा रखा है और रिटेल की होल्डिंग स्टॉक में मात्र दस परसेंट के आसपास हमें देखने को मिलती है। तो मेरे हिसाब से सब कुछ स्टॉक में ओके है, बस थोड़ा सा दो हज़ार करोड़ के आसपास का डेट है, वो भी कंपनी बहुत जल्द दे के डेट फ्री बन जाएगी। तो मेरे हिसाब से स्टॉक को अगर मैं अपनी एनालिसिस के हिसाब से कितने पॉइंट देना चाहूँगा, कम से कम 10 में से 9 देना चाहूँगा, ठीक है। तो डेफिनेटली इस स्टॉक को आप अपने नज़रों में रख सकते हो। बाकी अगर बात करें स्टॉक का चार्ट पैटर्न, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि स्टॉक का चार्ट पैटर्न कैसा मुझे नज़र आता है अभी। तो यार दोस्तों आप देख सकते हो KEC International का मैंने चार्ट पैटर्न खोला हुआ है, ठीक है। अगर आप मैक्स चार्ट ढंग से देखते हो तो आपको देखने को मिलेगा स्टॉक ने अभी इतना अच्छा रिटर्न कमा के नहीं दिया है शेयर होल्डर्स को, लेकिन दिया है। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट यहाँ निकल के आता है, स्टॉक ने एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिया है। ऑलमोस्ट ये प्राइस निकल के आता है 2018 का हाई जो चार सौ चौदह, चार सौ पंद्रह रुपये के आसपास है। तो मतलब बोल सकते हो कि स्टॉक अभी मल्टी ईयर हाइज के आसपास सपोर्ट ले रहा है और यहीं एक आपको अपॉर्चुनिटी नज़र आ सकती है। अगर आप स्टॉक को बाय करना चाहते हो तो यहीं एकुमुलेट करके चलो, पाँच सौ रुपये के नीचे स्टॉक काफ़ी अच्छा मुझे लगता है। लेकिन अगर आप चाहो तो शॉर्ट टर्म में एक स्टॉप लॉस अप्लाई कर सकते हो सिस्टम में, जो निकल के आता है थ्री हंड्रेड एट्टी के आसपास। मात्र सौ रुपये के स्टॉप लॉस से आप स्टॉक में एटलीस्ट, एटलीस्ट अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आप कम से कम हज़ार रुपये के टारगेट के इंतज़ार कर सकती हो, ठीक है। तो ये हज़ार रुपये तक के टारगेट आराम से आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन उससे पहले जो स्टॉक का जो नेक्स्ट टारगेट है, देखो स्टॉक मार्केट में जो स्टॉक्स होते हैं ऐसे ऐसे करके जाते हैं डेली अगर आप देखोगे, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म व्यू देखोगे तो स्टॉक का चार्ट पैटर्न ऐसे जाता है, ठीक है। लेकिन जो शॉर्ट टर्म है उसमें जो मूवमेंट आती है नीचे की तरफ ना, तो वो अपॉर्चुनिटी होती है अच्छे स्टॉक्स को एकुमुलेट करने की। तो ये भी एक अच्छे कैटेगरी का स्टॉक है, बस थोड़ा सा कंपनी के ऊपर जो डेट है हज़ार करोड़ के दो हज़ार करोड़ के आसपास का, वो थोड़ा ज़्यादा है बस। बाकी कंपनी ओके ओके बहुत अच्छी है, ठीक है। तो मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपको पूरा का पूरा, आ, रिसर्च समझ आ गई KEC International share में आपको क्या करने की आवश्यकता है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्प करेगा, ताकि आप अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहती हो और अगर आप सच में पैसा लगाना चाहते हो, सिंपली अपनी फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह डेफिनेटली लेना। ये जो मेरा व्यू है ये मेरा खुद का व्यू है, प्लीज़ अपनी खुद की एक बार रिसर्च अपने फाइनेंशियल सलाहकार से एक बार कंसल्ट कर लेना बिफोर टेकिंग एनी ट्रेड और इन्वेस्टमेंट। मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।